पुष्पा के खास दोस्त का नाम केशव था। पुष्पा की मां का नाम पार्वती था। उसके पिता का नाम वेंकटरमण था। उसकी प्रेमिका का नाम श्रीवल्ली था। उसके ससुर का नाम मुनिरत्नम था। पुष्पा के मालिक का नाम कोंडा रेड्डी था। जिस डीएसपी ने पुष्पा को पकड़ा था, उसका नाम गोविंदम था। जिस थानेदार ने पुष्पा के साथ इंट्रोगेशन किया, उसका नाम कुप्पाराज था। पुष्पा के सबसे बड़े दुश्मन का नाम मंगलम श्रीणु था। जो पुष्पा को मारना चाहता था, श्रीनू का साला, उसका नाम मोगलिस था। डॉन कोंडा रेड्डी के विधायक दोस्त मंत्री जी का नाम भूमि रेड्डी सिडप्पा नायडू था। लाल चंदन का सबसे बड़ा खरीदार मुरुगन था। फ़िल्म मुझे इसलिए भी अच्छी लगी क्योंकि इसमें कैरेक्टर वाइज कोई न सलीम था, न कोई जावेद था, न रहम दिल अब्दुल चचा थे, न पाँच वक्त का नमाजी सुलेमान था, न अली अली था, न मौला मौला था, न दरगाह थी, न मस्जिद थी, न अजान थी, न सूफियाना सियापा था। बस माथों पर लाल चंदन के तिलक थे, मंदिर थे, मंत्र थे, संस्कृत के श्लोक थे। काम शुरू करने से पूर्व देवी की पूजा थी। नए दूल्हा दुल्हन के चेक पोस्ट से गुजरने पर उन्हें भेंट देने की प्रथा थी। पत्तल में खाना था, देशज वेशभूषा थी, अपनी प्रथाओं, परंपराओं का सम्मान था। बस यही सब बातें थीं जो मैं बॉलीवुड में बहुत मिस करता हूँ और मेरी तरह बहुत से लोग करते होंगे। साउथ सिनेमा की ओर बॉलीवुड के दर्शकों का झुकाव होने एक कारण यह भी है। ऐसी फ़िल्में देखने के बाद महसूस होता है कि हाँ, हम अपने ही देश में हैं। सनातनी भारत भूमि पर ही हैं।